Odisha में BJP ने बड़ी जीत हासिल की है। नतीजे सामने आने के बाद Naveen पटनायक ने बुधवार को Odisha के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने राज्यपाल रघुवर दास को अपना इस्तीफा सौंपा। BJP ने राज्य में एक सीटों में से अठहत्तर सीटें जीती हैं। Naveen पटनायक की बीजू जनता दल को इक्यावन सीटें मिली हैं। अब सवाल यह उठता है कि Odisha का नया मुख्यमंत्री कौन बनेगा। BJD की चुनावी हार के बाद अब निगाहें Odisha के अगले मुख्यमंत्री पर टिकी हैं। अटकलों के बीच राज्य BJP अध्यक्ष manmohan samal ने बुधवार को कहा कि पार्टी का संसदीय बोर्ड एक दो दिन में इस पर फैसला लेगा। जानकारी के मुताबिक सामल ने यह भी कहा है कि मुख्यमंत्री का चयन प्रधानमंत्री द्वारा निर्धारित मानदंडों के आधार पर किया जाएगा। एक Odisha व्यक्ति जो राज्य की संस्कृति और परंपरा को कायम रखेगा, वह Odisha का अगला मुख्यमंत्री होगा। अगर नामों की बात करें तो सबसे पहला नाम है dharmendra pradhan की। दरअसल मुख्यमंत्री पद के नामों में dharmendra pradhan का नाम काफी ऊपर चल रहा है। dharmendra pradhan ने बीजद के प्रणव प्रकाश दास के खिलाफ एक लाख से अधिक मतों के अंतर से संबलपुर लोकसभा सीट जीती है। दूसरे नंबर पर नाम है Baijayant Panda का। दरअसल Baijayant Panda ने Odisha में केंद्रपाड़ा लोकसभा सीट जीती है। वह BJD से एक बार राज्यसभा सांसद और दो बार लोकसभा सांसद रह चुके हैं। जानकारी के मुताबिक वह छह साल पहले BJP में शामिल हुए और 2019 में केंद्रपाड़ा लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा था, लेकिन वह हार गए। इसके अलावा अपराजिता सारंगी ने कांग्रेस नेता यासिर नवाब और बीजू जनता दल के नेता मनमत राउत्रे के खिलाफ चुनाव भुवनेश्वर सीट जीत ली है। वह भी मुख्यमंत्री पद के लिए एक अहम नाम मानी जा रही है। इसके अलावा बात करते हैं प्रताप सारंगी की। प्रताप सारंगी बालासोर के मौजूदा सांसद हैं, उनका नाम भी इस लिस्ट में है। इसके अलावा बात करते हैं पूर्व केंद्रीय आदिवासी मंत्री jual oram का। तिरसठ साल के ओराम पांच बार सांसद और एक बार विधायक हैं। वह Odisha में BJP के शुरुआती सदस्यों में से एक रहे हैं। jual oram को अक्टूबर 1999 में पहली बार केंद्रीय जनजातीय मामलों का मंत्री बनाया गया था। उन्होंने लोकसभा के चुनाव में सुंदरगढ़ लोकसभा क्षेत्र से जीत हासिल की है। इसके अलावा BJP प्रवक्ता sambit patra का भी नाम है। sambit patra ने बीजद नेता अरूप पटनायक और कांग्रेस उम्मीदवार जय नारायण पटनायक के खिलाफ पूरी लोकसभा सीट जीती है। 2019 के लोकसभा चुनाव में BJD के pinaki misra ने sambit patra को हराकर जीत हासिल की थी। ऐसे में sambit patra, dharmendra pradhan, Baijayant Panda, इन लोगों का नाम सुर्खियों में है, लेकिन देखना महत्वपूर्ण होगा कि Odisha का अगला मुख्यमंत्री होगा कौन। Bureau report, India post news.